हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करने वाले हैं इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच में जो थर्ड टी ट्वेंटी खेला जाएगा उसके बारे में। देखो, फर्स्ट टी ट्वेंटी में रन बनने चाहिए थे, सेकंड टी ट्वेंटी में रन नहीं बनने चाहिए थे, बॉलर्स को एडवांटेज था। ये चीज़ें मैंने आपको अपने फर्स्ट टी ट्वेंटी वाले वीडियो में, सेकंड टी ट्वेंटी वाले टी ट्वेंटी वाले वीडियो में बता दिया था। अभी भी वो वीडियो पड़ी है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। तो कहने का सेंस ये है कि अगर आप पिच रिपोर्ट और भी चीज़ें जो एनालिसिस का पार्ट होती है उसको फॉलो करते हुए अपनी टीम बनाओगे ना, तो आप अच्छा कर सकोगे। आज के पिच में कैसा बिहेवियर रहेगा और कौन से प्लेयर इस पिच को देखते हुए आपके लिए आज अच्छे पिक रहेंगे, क्या है डेमो कॉम्बिनेशन स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के, सारी चीज़ें हम इस वीडियो में जानेंगे जो आपको एक सही गाइडेंस देगा, आपको एक अच्छी टीम बनाने में हेल्प करेगा। तो बस आपको पूरा वीडियो देखना है। और ये जो मैच है वो खेला जाएगा सुपर स्पोर्ट पार्क सेंचुरियन के विकेट पे। भारतीय टाइम अनुसार साढ़े आठ बजे ये मैच स्टार्ट होगा। अब देखो कैसा रहता है सेंचुरियन का विकेट। इन शॉर्ट ये वाला जो विकेट है पेसर्स प्लस बल्लेबाजों को एक्स्ट्रा एडवांटेज देता है, ठीक है। अगर आप डिटेल में देखोगे स्टैट्स वाइज तो 14 मैचेस में 180 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है। 14 में से पाँच बार सबसे ज़्यादा बार 190 के अबव स्कोर किया। डोमेस्टिकली बावन मैच खेले गए, 163 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है। आप देखोगे ग्यारह ग्यारह बाईस और छः, अट्ठाईस बार डेढ़ सौ से अबव स्कोर गया है, चौबीस बार डेढ़ सौ के बिलो स्कोर है डोमेस्टिकली। रिसेंटली यहाँ साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी खेला गया था जहाँ 197 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, 181 का सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर, स्पिनर को 10 और पेसर्स को 44 विकेट मिले। तो बैटर्स और पेसर्स ने थोड़ा अच्छा यहाँ पे अपना रोल दिखाया है। इसके अलावा हाँ एक चीज़ जो मैं देखना, हाँ ठीक है, तो ये ध्यान रखना आप लोग, ये जो मैचेस हुए हैं रिसेंट हुए, मोस्ट रिसेंट, यहाँ पे जो मैंने आपको हिस्टोरिक नेचर इसका बताया वही देखने मिल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा बैटिंग बॉलिंग टेक्निक देख लो, कौन राइट हैंडर, कौन लेफ्ट हैंडर, कौन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, कौन लेग ब्रेक गुगली है, कौन यहाँ पर राइट आर्म फास्ट मीडियम है, ठीक है। इस तरीके से बैटिंग बॉलिंग टेक्निक देखने मिलेगा। साउथ अफ्रीका की टीम की बात करते हैं, इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है इनकी टीम में ना आ, शायद यहाँ पर एन पीटर या फिर सिमिलन को हटा के यहाँ पर ये लोग एक एक्स्ट्रा प्लेयर को लेके आ सकते हैं, लूथो सिम्बाला को, ठीक है, आ, जो रिसेंटली अभी C S A T twenty में काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस करके आए हैं। तो अभी बात करेंगे उनके बारे में। अभी देखो रेयान रिकल्टन है जिनका लास्ट दो मैचेस में ये परफॉर्मेंस रहा, इक्कीस और तेरह, कुछ खास नहीं रहा, लेकिन आप इनको कंसीडर कर सकते हो बैटिंग के लिए। जब अच्छा विकेट रहता है तो ये अच्छा कर जाते हैं कई कई टाइम्स, ठीक है। तो थोड़े रिस्की रहेंगे, रिसेंट फॉर्म उतना शानदार नहीं है, लेकिन आप कंसीडर कर सकते हो। रीजा हेंड्रिक्स की बात करें तो चौबीस रन बनाया लास्ट मैच में और ये पेस को थोड़ा बहुत ठीक ठाक खेल लेते हैं, तो आप चाहो तो कंसीडर कर सकते हो इन दोनों में से कोई एक, ठीक है। दोनों के पास एबिलिटी है बड़ा स्कोर करने का, बट रिसेंटली दोनों थोड़े इनकंसिस्टेंट रहे हैं। एडन मार्करम बल्ले से काफ़ी ख़राब फॉर्म रहा है रिसेंट टाइम्स में इनका, लास्ट दो मैचेस में भी फ्लॉप रहे हैं, लेकिन एक विकेट निकाल लिया था, तो ये भी मस्ट पिक की कैटेगरी में नहीं रहेंगे। टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज है, बट थोड़ा सा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं और रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं है, तो ये थोड़ी सी दिक्कत है इनकी टीम की। ट्रिस्टन स्टब्स का फॉर्म अच्छा है, यहाँ पे देखो दो अच्छे बड़े स्कोर हैं, लास्ट मैच में भी फोर्टी सेवन नॉट आउट किया।
अच्छे प्लेयर है। ये आपको मेरे अकॉर्डिंग इस बल, इस पोजीशन पे अगर खेलने आते टू डाउन तो ये आपके लिए मस्ट पिक रहेंगे, ठीक है? टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज है हिटिंग एबिलिटी अच्छी है रिसेंट फॉर्म शानदार है। तो ये हो गए मस्ट पिक उसके बाद मार्को यानसन क्योंकि अब बल्ले से प्रमोशन मिल रहा है, हालाँकि ये प्रमोशन बार बार नहीं मिलेगा। हेनरी क्लासन इनसे ऊपर आ सकते हैं। दूसरी चीज़, इनके पास एक एबिलिटी है कि ये जब पेसर्स को अच्छा सपोर्ट मिलता है ना ग्राउंड से तो ये काफ़ी खतरनाक हो जाते हैं स्पेशली जब इनिशियली फेस में। प्लस बल्ले से भी कुछ रन बना लेते हैं और एबिलिटी है रन बनाने की। That's why must pick Heinrich Klaasen wicket keeping कर रहे हैं बट डिसेंट पिक रहेंगे क्योंकि बल्लेबाजी थोड़ी नीचे है। हाँ फ़र्स्ट बल्लेबाजी में हो सकता है ये आपको two down one three down तक दिख जाए। देन आप उनको कंसिडर कर सकते हो, ठीक है? थोड़ा फॉर्म गड़बड़ रहा है रिसेंटली लेकिन इनकी हिटिंग एबिलिटी काफ़ी शानदार है। कम गेंदों में ज़्यादा रन बनाने के लिए जाने जाते हैं तो अगर आपको रिस्क लेना है ना तो आप क्लासन को लेके जा सकते हो, ठीक है? डेविड मिलर का बल्लेबाजी थोड़ा नीचे है, उससे पहले फॉर्म अच्छा है। रिसेंटली इन्होंने अपना स्पिन संभाला है मतलब काफ़ी समय से इस, इन्होंने स्पिन खेलने पे अपनी इंप्रूवमेंट करी है बट वरुण चक्रवर्ती थोड़ा सा दिक्कत दे रहे हैं इनको। बल्लेबाजी नीचे होने के कारण एक डिसेंट पिक है। बट देखो, अगर फ़र्स्ट बल्लेबाजी आए और टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज आप नहीं ले रहे हो तो इनको लेके जा सकते हो। ऐसे विकेट पे शानदार परफॉर्मेंस कर सकते हैं। सिमिलन का परफॉर्मेंस लास्ट दो मैचेस में उतना अच्छा रहा नहीं है। कोइटजी का परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, बल्ले से भी और गेंद से भी। मस्ट पिक रहेंगे कोइटजी, कोई भी इनिंग हो। उसके बाद महाराज एक डिसेंट पिक ऐसे विकेट पे, हालाँकि थोड़ा स्पिन के लिए अगर अच्छा विकेट रहता तो मैं इनको कंसिडर करवा देता, लेकिन प्रॉब्लम ये कि ये इतने विकेट टेकर नहीं है। हाँ अगर स्पिन फ्रेंडली विकेट होता है ना तो ये थोड़े से अच्छे पिक हो जाते हैं। एन पीटर एक डिसेंट पिक रहेंगे ऐसे विकेट पर, इनका भी ज़्यादा कोई रोल रहेगा नहीं, लेकिन हाँ मान लो अगर भारतीय टीम, इन्होंने बहुत अच्छा स्कोर कर दिया, भारतीय टीम जो है कोलेस्प कर रही है तो सेकंड इनिंग में इनको भी फ्री में विकेट्स मिल मिल जाते हैं, वो वाली चीज़ है। बट पिच से कोई वैसा खास सपोर्ट रहेगा नहीं। तो इनकी टीम से ये तीन मस्ट पिक है और इन तीनों के अलावा आप ये जो चार इनके बल्लेबाज है ना, इनमें से कोई दो लेके जा सकते हो, वो आपकी चॉइस रहेगी। मैंने सबके स्ट्रेंथ और वीकनेस और सिचुएशंस एनालिसिस की आ, मतलब आपको बताया है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। उसके बाद मार्को यानसन, कोइटजी, सिमिलन है, इनके पावर प्ले के गेंदबाज है। डेथ में इनके पास कोइटजी और मार्को यानसन है। यहाँ पर सिमिलन भी आ सकते हैं, इसके अलावा अगर सिम्बाला खेलते हैं तो वो भी आ सकते हैं। इनकी टीम से मार्करम बॉलिंग शेयर करते हैं, बाकी के जो बचे हुए पांच गेंदबाज है ना, ये ठीक ठाक ओवर आपको डालते हुए दिखेंगे, जिसमें से भी सिमिलन ने शेयर किया, ठीक है। ये इनके बेंच प्लेयर्स हैं और ये प्लेयर वाइज स्टैट्स, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिल जाएगा। जो अच्छा स्टैट्स रखते हैं उनको हमने येलो कलर से मेंशन कर दिया। वैसे भी मैंने आपको सारे प्लेयर्स के बारे में बता ही दिया। अगर पैट्रिक क्रूगर खेलते हैं तो देख लेना, छः मैच में सात विकेट है, चौबीस का एवरेज है। इंटरनेशनली थोड़ा सा इन्होंने रिसेंटली ना डेथ में भी बॉलिंग करने के लिए ये करवाया गया था टीम, तो अगर खेलते हैं फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी आती है तो आप इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो, ठीक है। बाकी बार्टमैन खेलते हैं तो दस इनिंग में चौदह विकेट है, ठीक ठाक फॉर्म रहा है रिसेंटली इंटरनेशनली। इसके अलावा टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री और बहुत इंपॉर्टेंट है, तो फटाफट जाओ और जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट है इसलिए बोला जाता है, ठीक है।
अब देखो, आप लोग को ऐसी एप्लीकेशन चाहिए होगी जहाँ पे आपका टीडीएस ना कटे। ऐसे टाइम पे ना टीडीएस बहुत बड़ी बड़ी एप्लीकेशन भी कट कर रही है। अगर आप अपना विनिंग विड्रॉल करने जाओगे तो आप देखोगे आपका thirty percent flat TDS cut जाता है, जबकि रियल इलेवन पे आपका टीडीएस नहीं कटेगा। आपको बस अगर आप मंथ में एक बार विड्रॉल करते हो ना तो आपका जो भी टीडीएस कटेगा एंड में वो आपके नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक में वापस हो जाएगा एज रियल कैश, जो हंड्रेड परसेंट यूजेबल रहेगा कोई भी कॉन्टेस्ट में। और अगर आप Fantasy Buzz के यूजर हो, यानी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया जाएगा, उस लिंक से रियल इलेवन पर साइन अप करते हो तो रियल इलेवन टीम को पता चल जाएगा कि आप मेरे थ्रू रियल इलेवन पे आए हो, तब यहाँ पर ना आपको और डिस्काउंट मिलेगा। वहाँ पे जो इस देखो मान लो आपका जो भी टीडीएस कट होता है, मान लो वो सौ रुपये, वो एक हज़ार दो हज़ार जितना भी हो सकता है, तो उसका सेवन परसेंट, जैसे सौ रुपये का सेवन परसेंट सात रुपये, तो वो भी आपको एक्स्ट्रा मिलेगा अगर आप Fantasy Buzz के यूज़र हो तो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया उस लिंक से साइन अप करते हो तो, यानी कि आप और जो ये जो एक्स्ट्रा मिलेगा सेवन परसेंट, ये भी हंड्रेड परसेंट कोई भी कॉन्टेस्ट में यूजेबल रहेगा। तो ये चीज़ें बहुत अच्छी हैं, अगर आप चाहो तो इसका फ़ायदा उठा सकते हो। रियल इलेवन पे खेलने का एक ही रीज़न नहीं है कि यहाँ पे टीडीएस कट नहीं हो रहा है। यहाँ पर अदर जो फैंटेसी एप्लीकेशन है उनके जाके एंट्री फीस चेक करना, कंपेयर करना रियल इलेवन से, ज़मीन आसमान का अंतर मिलेगा। रियल इलेवन पे आपको सारे कॉन्टेस्ट सस्ते में खेलने मिलते हैं, कमीशन कम लेते हैं ये लोग, तो उससे भी आपका पैसा बचेगा। और बहुत पुरानी ऐप है यार, ट्रस्टेड ऐप है, मैं खुद इस पर लॉकडाउन से पहले से खेल रहा हूँ, तो आप सोच सकते हो कितनी पुरानी ऐप है और कितना ट्रस्टेड है। ठीक है, तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके साइन अप कर लेना। अब इंडियन टीम की बात करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपको लगता है कि वीडियो से आपको कुछ सीखने मिल रहा है तो एक लाइक जरूर कर देना। वो लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है, उससे मुझे पैसे वैसे तो नहीं मिलते। हाँ, अगर आपको लगता है कि वीडियो में कुछ कमी है या फिर आपको वो चीज़ें देखनी है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो फीडबैक के रूप में। और अगर आप अप्रिशिएट भी करना चाहो तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, अप्रिशिएट करोगे तो मुझे और मोटिवेशन मिलेगा। दूसरी चीज़, अपने दोस्तों के पास शेयर कर दो ये वीडियो। देखो काफ़ी लोग पैसे लेके टीम देते हैं, जो पैसे लेके टीम दे रहा है अगर उसकी टीम इतनी अच्छी परफॉर्म करती तो उसको आपसे पैसे लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो अपनी टीम लगा के खुद जीतता। तो इस ये स्कैम है, वो मार्केट में बहुत तेज़ी से फैल रहा है, आप इससे बचो, आप खुद से अपनी टीम बना सकते हो। मैं हमेशा आपको यही बोलता हूँ, मेरा वीडियो बनाने का मोटो ये रहता है कि मैं आपको बता सकूँ कि आप खुद से अपनी टीम बनाओ। जो इन्फो, गाइडेंस और प्लेयर्स की स्ट्रेंथ और वीकनेस, जो भी चीज़ें आपको टीम बनाने में हेल्प करेगी वो सब मेरे वीडियो में मिलेगा आपको। कुछ नहीं करना, यूट्यूब पे आओ, Fantasy Buzz सर्च करो, हर एक मैच की आपको वीडियो मिलती है। वहाँ पर आप खुद से अपनी शानदार टीम बना सकते हो, स्ट्रेटेजीज वगैरह जानकर, सीख कर। और जो आप खुद से टीम बनाओगे ना वो दस में से छः से सात बार परफॉर्म करेगी, जबकि किसी दूसरे से टीम लेके कोई फ़ायदा नहीं है। वो आपको क्या गारंटी है कि वो आप उसकी टीम जीतेगी जीतेगी। आप खुद से अपनी टीम बनाओ, वो ज़्यादा बेटर है। आप देखोगे दस में से छः से सात बार आपकी बनाई हुई टीम परफॉर्म कर रही है। इसलिए मैं आपको बोलता हूँ खुद से टीम बनाओ, ज़्यादा बेटर रहेगा। तो ये जो स्कैम चल रहा है मार्केट में, जो लोग पैसे लेके टीम दे रहे हैं उससे बचो और अपने दोस्तों के पास ये वाली वीडियो शेयर करो ताकि वो लोग भी इस स्कैम से बच सके और रियल नॉलेज लेके खुद से अपनी टीम बनाकर सीख सके और फैंटेसी में अच्छा कर सके। ठीक है, अब इंडियन टीम की बात करते हैं। इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है उनके नाम के अब आगे भी मैंने निशान लगा दिया है।
फॉर्म देखोगे तो लास्ट दो मैचेस में एक शतक आया, बाकी संजू सैमसन फ्लॉप। अभिषेक शर्मा दोनों मैच में फ्लॉप रहे, एक मैच में सात, एक मैच में चार। सूर्य कुमार यादव ने इक्कीस और चार किया लास्ट दो मैचेस में। तिलक वर्मा यहाँ तैंतीस और यहाँ बीस। अक्षर पटेल ने डिसेंट परफॉर्मेंस किया है, विकेट तो नहीं मिला, एक एक ओवर में क्या ही विकेट मिलेगा। सत्ताईस रन किए बट लास्ट मैच में। हार्दिक पांड्या एक मैच में फ्लॉप, लास्ट मैच में थोड़ा बल्ले से अच्छा किया। रिंकू सिंह दोनों मैच में फ्लॉप। अर्शदीप सिंह का डिसेंट सा परफॉर्मेंस है। वरुण चक्रवर्ती दो मैच में आठ विकेट ले चुके हैं। रवि बिश्नोई ने चार विकेट लिए लास्ट दो मैचेस में। अवेश खान फ्लॉप रहे लास्ट मैच में, उससे पहले दो विकेट। तो ये इंडियन टीम के रिसेंट परफॉर्मेंस थे। अगर आप मस्ट पिक की बात करोगे तो मेरे अकॉर्डिंग देखो, एक सूर्य कुमार यादव होते हैं, हार्दिक पांड्या होते हैं, अर्शदीप सिंह होते हैं। ये तीन यहाँ से मस्ट पिक और वहाँ से आपको मैंने तीन प्लेयर बताए। ये छह प्लेयर आपकी बेस्ट टीम हो जाती है। बाकी देखो आप संजू सैमसन को लेके जा सकते हो, क्योंकि देखो क्वालिटी प्लेयर है, पोटेंशियल है अच्छा करने का। लास्ट तीन मैचेस उठा के देखोगे दो शतक आया हुआ है, ठीक है। सॉरी यहाँ पर 111 है, ये दो शतक है, ठीक है, मैं लिखना भूल गया 111। तो ये है। इसके अलावा विकेट कीपिंग एडवांटेज और ये बैटिंग के लिए अच्छा विकेट है। अभिषेक शर्मा को भी आप लेके जा सकते हो, बॉलिंग तो नहीं डाल रहे हैं बट ये विकेट बैटिंग के लिए अच्छा है, तो हो सकता है ये आपको अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए दिख जाए, ठीक है। सूर्य कुमार यादव मैं मस्ट पिक इसलिए बोल रहा हूँ, चाहे बैटिंग के लिए अच्छा विकेट हो या ना हो, ये कैसे भी विकेट पे बहुत तगड़ा स्कोरिंग करने का दम रखते हैं। डेट्स वाई मैंने इनको मस्ट पिक बोला है। तिलक वर्मा आपके लिए डिफरेंशियल पिक रहेंगे, ये तीस चालीस में ईजी स्कोरिंग करके चले जाते हैं टू डाउन आके, ठीक है। अभी के लिए मैंने नहीं लिया है क्योंकि मेरी टीम में जगह नहीं बन पा रही है, लेकिन आप चाहो तो अगर आप अभिषेक शर्मा को छोड़ रहे हो या संजू सैमसन को छोड़ रहे हो तो इट मीन्स कि तिलक वर्मा की बल्लेबाजी जल्दी आएगी, तो इनके ऊपर रिस्क जरूर ले लेना। ये बल्लेबाज अच्छे हैं, टेक्निकली स्ट्रांग बल्लेबाज है, बट वो एक्सपीरियंस नहीं है और बड़े स्कोर थोड़े कम देखने मिलते हैं, लेकिन तीस चालीस में स्कोर कर जाते हैं, वो भी क्विक स्कोरिंग। अक्षर पटेल को प्रमोट किया जाता है लेकिन कभी भी डिमोट हो सकते हैं। बॉलिंग इनको एक एक ओवर मिल रही है और ये विकेट पे भी जो है पेसर्स का ज़्यादा अच्छा नंबर है, तो मैं इनसे ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ इस मैच में, लेकिन प्लेयर तो काफ़ी तगड़े हैं, लेकिन ये यहाँ अपॉर्चुनिटी शायद इनको कम मिले, बस इसी कंडीशन, ये जो कंडीशंस है ना साउथ अफ्रीका की, वो शायद ज़्यादातर पेसर वाले ऑलराउंडर जैसे यहाँ पे हार्दिक पांड्या, उनको मौका ज़्यादा मिल सकता है, डेट्स वाई. और लास्ट दो मैच से ओवर भी कट रहे हैं, तो डेट्स वाई थोड़े से एक एवरेज ऑप्शन हो जाते हैं कंडीशंस को देखते हुए। हार्दिक पांड्या मस्ट पिक, क्योंकि देखो फास्ट गेंदबाजी प्लस बल्लेबाजी है तो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। रिंकू सिंह की बल्लेबाजी थोड़ी नीचे है, बल्ले प्लेयर तो काफ़ी शानदार है। अर्शदीप सिंह ऐसे कंडीशंस में आप इनको जरूर लेके जाओ, दोनों तरफ स्विंग है, वेरिएशंस है, यॉर्कर लेंथ भी है, तो मेरे अकॉर्डिंग एक मस्ट पिक है। वरुण चक्रवर्ती का फॉर्म काफ़ी शानदार है और कुछ एक प्लेयर्स इनके सामने स्ट्रगल भी कर रहे हैं साउथ अफ्रीका के, तो मेरे अकॉर्डिंग ये भी एक मस्ट पिक की कैटेगरी में आ जाते हैं, बट ये पिच के नंबर्स ज़्यादा पेसर्स के फेवर में है, डेट्स वाई मैंने मस्ट पिक नहीं बोला, लेकिन इन तीनों के बाद यही सबसे बेटर पिक रहते हैं। इनका रिकॉर्ड भी शानदार है साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट। उसके बाद बिश्नोई की और रिसेंट फॉर्म भी अच्छा ही है श्रीलंका के अगेंस्ट। उसके बाद बिश्नोई, इनका भी फॉर्म अच्छा है, लेकिन ये पिच को देखो, अगर फ़र्स्ट इनिंग की गेंदबाजी है तो मेरे अकॉर्डिंग आप आवेश खान के ऊपर रिस्क ले सकते हो। हालाँकि आवेश खान उतने विकेट टेकर नहीं है, स्पेशली इंटरनेशनली इनका रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, बट ऐसे सरफेस पे इनको हेल्प मिल सकती है पिच से और फ़र्स्ट इनिंग में डेथ में आते हैं तो वहाँ पे विकेट मिलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो उस कंडीशन में ये अच्छे पिक, अदरवाइज आप रवि बिश्नोई के साथ जा सकते हो, ठीक है। तो ये आपकी चॉइस है। इन तीनों के बाद आप इन दोनों में से कोई एक या दोनों लेके जा सकते हो। फिर वरुण चक्र मतलब इन तीनों के बाद वरुण चक्रवर्ती, फिर इनमें से कोई एक, उसके बाद आवेश खान या रवि बिश्नोई में से कोई एक, बाकी आप चाहो तो अक्षर पटेल या तिलक वर्मा में से कोई एक डिफरेंशियल पिक के तौर पे लेके जा सकते हो, ठीक है। इस तरीके से आपको प्लेयर्स चूज करने हैं। अर्शदीप सिंह, आवेश खान पावर प्ले गेंदबाज, डेथ में भी यही है, यहाँ पे हार्दिक पांड्या भी आ सकते हैं। अक्षर पटेल ओवर शेयर कर रहे हैं, बाकी के गेंदबाज अच्छी खासी ओवर डाल रहे हैं। अगर यहाँ पर एक पेस, एक स्पिनर कम खेलता है ना तो अक्षर पटेल के चांसेस बढ़ जाएंगे गेंदबाजी करने के। देन अक्षर पटेल का बल्लेबाजी भी जल्दी आएगा। देन अक्षर पटेल एक अच्छे ऑप्शन हो जाएंगे अगर एक स्पिनर कम खेलता है तो। ये आपको ध्यान रखना, अक्षर पटेल की इंपॉर्टेंस कब बढ़ेगी, ठीक है। बाकी ये प्लेयर वाइज स्टैट्स, हर एक प्लेयर का आप स्टैट्स देख लो, जैसे मैंने आपको हर एक प्लेयर के बारे में बताया। अभी यहाँ पे रमनदीप सिंह शायद आपको खेलते हुए दिख जाए। डोमेस्टिकली 25 का एवरेज है, सत्तावन मैच के उन्नीस इनिंग में 16 विकेट भी है। राइट आर्म मीडियम गेंदबाज है, रिसेंट फॉर्म ये रहा, तो इनके ऊपर आप रिस्क ले सकते हो ग्रैंड लीग में। इसके बाद विजय कुमार वैश्य का अगर खेलते हैं तो तीस इनिंग में बयालीस विकेट है। यश दयाल लेफ्ट आर्म पेसर अगर खेलते हैं तो छप्पन इनिंग में तिरपन विकेट है, रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक रहा है। तो ये थोड़ा ध्यान रखना, ये प्लेयर्स खेल सकते हैं। इसके अलावा दोनों टीमों के बीच में ट्वेंटी नाइन टाइम्स मैच हुए हैं। साउथ अफ्रीका ने बारह बार, इंडिया ने सोलह बार जीता है। ये रहे हेड टू हेड और venue record against India. South Africa के प्लेयर्स के रिकॉर्ड अगर हम बात करें तो सत्ताईस का एवरेज है क्लासन का, छब्बीस ट्रिस्टन स्टब्स, छत्तीस का डेविड मिलर का, बाकी सबका एवरेज सा रिकॉर्ड है। हाँ, कोएट्ज़ी तीन मैच में सात विकेट है, ये ध्यान रखना। बाकी वेन्यू पे तीस का एवरेज है क्लासन का, स्टब्स का पच्चीस और बत्तीस का एडन मार्करम का है रिकॉर्ड। सॉरी, स्टब्स का नहीं है, डेविड मिलर का है। एडन मार्करम का बत्तीस का एवरेज है और सैंतीस का एवरेज है रीजा हेंड्रिक्स का इस वेन्यू पे। तो रीजा हेंड्रिक्स को आप ट्राई कर सकते हो, रियान रिकल्टन खेली नहीं है। बाकी इंडिया की तरफ से इस वेन्यू पे कोई नहीं खेला है, एक एक मैच खेले हार्दिक पांड्या जिसमें एक विकेट निकला है। बाकी against South Africa Sanju Samson चौवन, सूर्य कुमार यादव छियालीस, चौंतीस का एवरेज है रिंकू सिंह, हार्दिक पांड्या छत्तीस का एवरेज है और अर्शदीप सिंह आठ मैच में बारह, दो मैच में चार, रवि बिश्नोई, वरुण चक्रवर्ती दो मैच में आठ विकेट है। तो इन प्लेयर्स का रिकॉर्ड अगेंस्ट साउथ अफ्रीका अच्छा है। इसके अलावा थोड़ा प्लेयर बैटल देखें तो रीजा हेंड्रिक्स को अर्शदीप ने बत्तीस गेंदों में तीन बार आउट किया और ये स्ट्रगल करते हुए दिख सकते हैं। जैसे मैंने बोला पेस तो ठीक ठाक खेले थे लेकिन थोड़ा स्विंगिंग कंडीशन इनको ट्रबल करता है। इसके बाद Aiden Markram, Axar Patel left arm orthodox, उसके बाद पेसर्स को तो इन्होंने रन किए हैं, जैसे अर्शदीप को छप्पन में सत्तर, वरुण चक्रवर्ती इकतालीस में अड़सठ किया है लेकिन तीन बार विकेट भी दिया है। उसके बाद स्टब्स वरुण चक्रवर्ती के सामने दो बार और मार्को एंसन वरुण चक्रवर्ती के सामने एक बार, क्लासन वरुण के सामने तीन बार आउट हुए, हार्दिक पांड्या ने दो बार, डेविड मिलर वरुण के सामने दो बार आउट हुए। तो वरुण चक्रवर्ती का नाम आपको बार बार कॉमन दिख रहा होगा।
यहाँ पर आओ तो अभिषेक शर्मा कोएट्ज़ी के सामने दो बार आउट हुए हैं, बाकी तिलक वर्मा महाराज के सामने दो बार आउट हुए हैं, तो थोड़ा सा दिक्कत है तिलक वर्मा को स्पिन के सामने। इसके अलावा देखोगे तो उतना कोई खास है नहीं। अब जो हमारी टीम बनती है ये एस एल टीम है अप टू पच्चीस मेंबर। अभी मैं आपको ग्रैंड लीग की भी डेमो टीम दिखा दूंगा। तो इसमें जो मैंने मस्ट पिक्स बताए थे, अर्शदीप, हार्दिक पांड्या, सूर्यकुमार यादव, यहाँ पे मैंने आपको स्टब्स, मार्को एंसन और कोएट्ज़ी। इसके बाद मैंने यहाँ पे क्लासन को ले लिया है। इनकी टीम अगर फर्स्ट बल्लेबाजी करेगी तो ही लेंगे, अदरवाइज मैं यहाँ रिकल्टन या फिर रीजा हेंड्रिक्स में से किसी एक को लेके जाऊँगा, ठीक है। संजू सैमसन की बात करें तो इनको मैंने ले लिया है, विकेट कीपिंग एडवांटेज है, प्लस बैटिंग के लिए ठीक ठाक विकेट है। मार्करम ने अच्छा खेला हुआ है पेसर्स को, डेट्स वाई मैंने इनको ले लिया है। अक्षर पटेल ज़्यादा गेंदबाजी डाल नहीं रहे, डेट्स वाई मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ अक्षर पटेल इनके सामने ना आए। प्लस अगर एक आध ओवर गेंदबाजी कर गए तो वहाँ से भी काम कर जाएंगे, डेट्स वाई इनको ले लिया है। स्टब्स तो मस्ट पिक है ही है, मार्को एंसन है ही है। अभिषेक शर्मा बैटिंग के लिए अच्छा विकेट है, डेट्स वाई मैंने कंसिडर कर लिया, अदरवाइज फॉर्म अच्छा नहीं है। वरुण चक्रवर्ती तो है ही है लेने लायक, तो आप इन प्लेयर्स की जगह पे ना चाहो तो चेंजेस कर सकते हो। Ryan Rickelton, Reeza Hendricks, Tilak Varma, Axar Patel, Avesh Khan. आप यहाँ आवेश खान को कब लोगे मैंने आपको बता दिया, आवेश खान आपके लिए कब इंपॉर्टेंट रहेंगे। संजू सैमसन या अभिषेक शर्मा या मार्करम में से किसी एक के जगह पे लेके जा सकते हो। बाकी captain Hardik Pandya, vice captain Marco Jansen है, मैंने विकेट को देखते हुए इनको वीसी किया। आप चाहो तो सूर्य कुमार यादव को भी वीसी कर सकते हो, खराब ऑप्शन ये भी नहीं है। थोड़ा सा अगर ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो Markram, Heinrich Klaasen specially in first बल्लेबाजी, संजू सैमसन, इनके ऊपर ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करो। और ये जो प्लेयर्स है ट्रम्प पिक्स हैं, इनको हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड दे सकते हैं, इनको एज प्लेयर रोटेट करो तो आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम बना सकते हो। जैसे मैंने एक ही टीम बनाई है, इसमें मैंने संजू सैमसन को ड्रॉप किया है, तिलक वर्मा को लिया है, डेविड मिलर यहाँ पे लिया है और यहाँ स्टब्स को लिया है, ठीक है। मार्को एंसन वीसी किया है, क्योंकि देखो मैं यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आवेश खान पावर प्ले में विकेट लेके जाए और यहाँ इनका टॉप ऑर्डर रिकल्टन को छोड़ के थोड़ा सा कोलेप्स करे, देन दो दो विकेट जो जाए वो इनके खाते में जाए, देन ये लोग थोड़ा सा रन्स बनाएंगे, ठीक है। फिर मिडल ओवर्स में ये आगे विकेट लेके जाएंगे इन दोनों का, and then David Miller last में और मार्को एंसन थोड़ी हिटिंग एबिलिटी दिखाएंगे। फिर इंडियन टीम जब बल और हार्दिक पांड्या और अर्शदीप डेथ में विकेट लेंगे, डेट्स वाई मैंने इनको किया। और फिर जब इंडियन टीम आती है तो इंडियन टीम का भी जो इस, जो पावर प्ले में ये दोनों विकेट लेके जाते हैं, specially Marco Jansen, that's why इनको वीसी किया है, थोड़ा रन भी बनाएंगे और जो है विकेट भी लेके जाएंगे। और उसके बाद सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा थोड़ा टिकते हैं, रन्स बनाते हैं, देन हार्दिक पांड्या आके या तो गेम को फिनिश करते हैं या फिर बीसवें ओवर तक टिकते हैं, बट टीम मैच नहीं जीत पाती है, जीत भी रही है तो यही फिनिश कर रहे हैं। तो इस तरीके से सोचा समझा हुआ मेरा ये है। वरुण चक्रवर्ती को मैंने ड्रॉप किया है, डेट्स है मैंने यहाँ पे डेविड मिलर, रिकल्टन, इन सबको स्टेप्स को लिया है। डेविड मिलर के सामने जो है वरुण चक्रवर्ती काफ़ी अच्छी गेंदबाजी करते हैं और अगर ये लोग चल रहे हैं तो इट मीन्स वो फ्लॉप होंगे। तो आपको इसी तरीके से प्लेयर्स को रोटेट करना है, ऐसा नहीं कि कोई भी प्लेयर आया और ऐसे ऐसे आपने रोटेट कर दिया। थोड़ा लॉजिकल वे में कौन सी टीम बैटिंग कर रही है पहले, किसके अकॉर्डिंग वो मैच जाएगा, कौन परफॉर्म कर सकता नहीं कर सकता, वो वैसे ही आपको प्लेयर्स को रोटेट करना है। तो ऐसे आप अगर तीन से चार कॉम्बिनेशन बनाओगे और मैच उसी डायरेक्शन में चला गया ना, यानी आपका लक अच्छा और जब लक साथ देगा तो मे भी आपकी ग्रैंड लीग में रैंक अच्छी आ जाए, क्योंकि ग्रैंड लीग में लक बहुत ज़रूरी है। और ये जस्ट आपको समझाने के लिए बताया कि किस तरीके से आपको टीम्स बनानी है।
बाकी ये स्मॉल लीग की टीम है, इसमें कुछ भी चेंज होगा मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूंगा बिल्कुल फ्री में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाओ जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट इसलिए बोला जाता है। बाकी दोस्त मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय।